Hi friends, I am Richa, welcome back to Parcham. आज के geography climatology सेशन में हमें डिस्कस करना है अबाउट condensation एंड precipitation, यानी कि कितने तरह से कंडेंस होती है जो मॉइस्चर है हवा के अंदर वो, और उसके अलावा precipitation के जितने भी फॉर्म्स होते हैं, जिसमें ऑफकोर्स मेनली हम Rainfall के बारे में बात करेंगे और Types of rainfalls भी डिस्कस करेंगे, apart from that all other forms of precipitation. तो आज का लेक्चर इसके ऊपर बेस्ड होने वाला है। इससे पहले हमने क्लाउड्स को डिस्कस किया था जो कि condensation का ही एक रिजल्ट है, राइट right? तो अगर वो वाला लेक्चर नहीं देखा हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, you can go and watch it later. और अब स्टार्ट करते हैं आज की class on condensation and precipitation. और तो will be starting with the basics. Condensation होता क्या है, छोटी सी क्लास से पढ़ते आ रहे हैं कि वाटर के जब गेशियस फॉर्म यानी वाटर वेपर को लिक्विड में कन्वर्ट किया जाए या जब वो हो जाए लिक्विड वाटर में कन्वर्ट, तो उस प्रोसेस को condensation कहते हैं ना। और अभी सर्दियों के दिन चल रहे हैं नॉर्थ इंडिया में पर्टिकुलरली, आपको सुबह सुबह अर्ली मॉर्निंग ओस या ड्यू देखने को मिल जाएगी, वो उसके बारे में अभी पढ़ेंगे because this is one type of condensation. आसपास की हवा की जो नमी होती है वो वेपर फॉर्म से लिक्विड फॉर्म में सेटल हो जाती है ठंडे सर्फेसेस के ऊपर, है ना। अच्छा, condensation समझ में आ गया, जब वाटर वेपर लिक्विड वाटर में कन्वर्ट होगा। अगर ये water vapour directly solid form में कन्वर्ट हो जाए, आइस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए, तो क्या कहते हैं, तो इसे डिपॉजिशन कहते हैं। लास्ट क्लास में पूछा भी था आई थिंक मैंने condensation से रिलेटेड लास्ट या लास्ट टू लास्ट क्लास में पूछा था। और एक प्रोसेस होता है फ्रीजिंग, जब लिक्विड वाटर सॉलिड में कन्वर्ट होगा, जैसे हम फ्रीजर्स में करते हैं, आइस जमाते हैं ना, तो दैट इज कॉल्ड फ्रीजिंग और सॉलिडिफिकेशन। तो ये तीन टर्म्स हमने यहाँ समझ ली। अब हम देखते हैं कौन से फैक्टर्स ज़रूरी हैं condensation के होने के लिए। जो वाटर वेपर है वो कब लिक्विड में या सॉलिड में कन्वर्ट होगा, या बेसिकली अगर हम सिर्फ लिक्विड की बात करें, कब वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट होगा, उसके लिए क्या कंडीशंस चाहिए। बिकॉज ये सब हम पढ़ रहे हैं, condensation होता है, उसके बाद जाकर के हमें precipitation पढ़ना है कि उसके बाद Rainfall, उसके बाद स्नोफॉल जैसी कंडीशंस अराइज होंगी। condensation नहीं होगा तो precipitation हो ही नहीं सकता है, है ना। तो बादल जो बनते हैं वो भी condensation से बनते हैं। So how does this happen? हमें जो लिक्विड फॉर्म ऑफ वाटर मिल जाता है या सॉलिड फॉर्म मिल जाते हैं हवा से, वो कैसे मिलते हैं, किन कंडीशंस में मिलते हैं? पहला, टेम्परेचर डेफिशिएंसी होनी चाहिए। हवा का तापमान जितना कम होगा उतना ज़्यादा कंडीशंस बनेंगी condensation की, क्योंकि गर्म हवा फैलती है, है ना, और जो ठंडी हवा है वो सिकुड़ती है और इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस कम होता है और वेपर से लिक्विड फॉर्म या सॉलिड फॉर्म की तरफ मूव करती है हवा। Relative Humidity ऑफ एयर, अगर आर्द्रता या Humidity ज़्यादा होगी, यानी कि वाटर वेपर कंटेंट ज़्यादा होगा, जितनी ज़्यादा नमी है हवा में उतना ही वेपर बनेगा, उतनी ही चांसेस रहेगी कि वो वेपर लिक्विड में या सॉलिड में कन्वर्ट होगा, ठीक है। So relative humidity and third is hygroscopic nuclei. ये क्या होता है? ये वो पार्टिकल्स होते हैं जिनके ऊपर condensation होगा। अभी वेपर फॉर्म में है पानी, अगर इसको कोई बेस नहीं मिलेगा तो पानी लिक्विड फॉर्म में जमेगा या टिकेगा किसके ऊपर, है ना। तो इसके लिए डस्ट पार्टिकल, सॉल्ट, ये सारी चीज़ें हवा में जो फ्लोट करती रहती हैं उनकी ज़रूरत होती है, वो होते हैं hygroscopic nuclei. Dust, smokes, salt particles ये नहीं होंगे तो condensation नहीं हो सकता। और ये नेचुरली अवेलेबल होते हैं हवा में, ऐसा नहीं है कि हम कुछ धूल उड़ाएंगे तो ही ये होंगे। They are naturally present in the, uh, air and they form the base for condensation. तो हवा ठंडी होनी चाहिए, यानी तापमान कम होना चाहिए, उसके अलावा Humidity होनी चाहिए और हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई होना चाहिए। Okay, these are the main factors for condensation. अब condensation ड्यू पॉइंट पे होता है। ड्यू पॉइंट कौन सा टेम्परेचर है? ये वो टेम्परेचर है जिस पे हवा सैचुरेट होगी। सैचुरेट होगी यानी अपनी 100% कैपेसिटी जितना वाटर वेपर उसने होल्ड कर रखा है। Relative Humidity का कॉन्सेप्ट पढ़ा था हमने, Humidity चैप्टर पढ़ा हुआ है, अगर वो आपने पढ़ा हुआ है तो आप समझ रहे होंगे। Relative Humidity होती है कि हवा, मतलब Relative Humidity से जुड़ा हुआ ये कॉन्सेप्ट है कि अगर Relative Humidity 100% है, यानी हवा में उतना ही वेपर है और उतना ही वो होल्ड भी कर सकती है, कम नहीं है, तो वो हवा सैचुरेटेड है। और जिस टेम्परेचर पे ऐसा होता है उसे ड्यू पॉइंट कहा जाता है। ड्यू पॉइंट से अब बस थोड़ा सा अगर टेम्परेचर नीचे गया ना तो हवा क्या करेगी, Condensation स्टार्ट कर देगी। ओके, चलिए, So condensation happens at dew point, temperature at which the air becomes fully saturated. इसके बाद अब वो वाटर वेपर को होल्ड नहीं कर सकती, समझ रहे हैं, इसका ये मतलब होता है। तो वो कंडेंस कर जाएगी, वो आपको, अ, ड्यू दिखा देगी या वो पानी ड्रॉप आउट्स दिखा देगी, फॉग बन जाएगा या मिस्ट बन जाएगी, अभी देखेंगे। सो ठंडी होगी हवा तभी ड्यू पॉइंट आएगा। ड्यू पॉइंट ठंडा तापमान है, बिकॉज अगर गर्म रहेगा तो हवा तो एक्सपैंड होती रहेगी, सैचुरेट हो ही नहीं सकती। जितनी ज़्यादा एक्सपैंड होगी उतनी उसकी कैपेसिटी होगी वाटर वेपर को होल्ड करने की। ठीक है, ये सारे कॉन्सेप्ट हम पहले पढ़ चुके हैं, इसलिए बहुत डिटेल में हम वापस नहीं जा रहे हैं। अब हम आते हैं फॉर्म्स ऑफ condensation पे। कितने तरह का condensation नेचर में देखने को मिलता है? Dew, frost, fog, mist, clouds. These are the forms of condensation. Clouds हम डिटेल में पढ़ चुके हैं लास्ट क्लास में। क्लाउड्स भी हमने कैसे देखे थे, गर्म हवा थी, ऊपर उठती है, एडियाबैटिकली कूल होती है, कूल होती है और उसके बाद condensation होता है, condensation होता है, क्लाउड्स बनते हैं, राइट। इसी तरह से, अ, ये जो क्लाउड्स हैं ये हायर ऑल्टीट्यूड पे हैं, जब ये लोअर ऑल्टीट्यूड पे होते हैं तो ये कहलाता है फॉग। वही चीज़ है जब बादल हमारे आसपास बनने लग जाते हैं, है ना, वो फॉग या कोहरा कहलाता है। फिर एक फॉर्म आप देखोगे मिस्ट, मिस्ट और फॉग आपस में मिलते जुलते हैं, बस एक छोटा सा माइनर सा फैक्टर है, वो हम पढ़ेंगे। ड्यू और फ्रॉस्ट ये दोनों ठंडे सरफेसेस के टच में आने से, नमी वाली हवा लोअर टेम्परेचर में और ठंडे सरफेसेस के टच में जब आती है तो वहां पे ड्रॉपलेट्स ऑफ वाटर या टाइनी क्रिस्टल्स ऑफ स्नो बन जाते हैं, उनको ड्यू एंड फ्रॉस्ट रिस्पेक्टिवली कहा जाता है। ये सब अभी हमें डिटेल में पढ़ना है, ठीक है, ये सब बात हो गई। अब condensation जब होता है तो it happens with the loss of heat. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कभी भी एग्जाम में पूछा जा सकता है या कंसेप्चुअली इंपॉर्टेंट है। ये समझो क्या है, हमने बोला था वाटर वेपर में लेटेंट हीट होती है, है ना। And latent heat of condensation हम पढ़ते रहते हैं। तो जब वाटर वेपर उठता है, नमी, अ, जब होती है, अ, ह्यूमिड हवा में, और जब वो राइज करती है तो वो आसपास की गर्मी लेता है, तभी तो वाटर राइज करता है। पानी में जो ओशन में, वाटर बॉडी में जो पानी है वो गर्म हुआ, उसने गर्मी ली और फिर वो राइज किया। जब ऊपर जाने के बाद वेपर से जब वो वापस लिक्विड या सॉलिड बनेगा तो ये जो गर्मी है वो छोड़ेगा, it will lose the heat. इसलिए जब ये condensation होता है वेपर से वापस लिक्विड में तो हीट लूज होती है। ओके, और ये चलो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट अभी नहीं करते हैं, आगे जैसे जैसे कॉन्सेप्ट्स आएंगे सिखाएंगे। Condensation से अपने आप precipitation नहीं होता, ये चीज़ भी समझिएगा। Condensation by itself does not cause precipitation. अब, अ, precipitation क्या है ये समझना ज़रूरी है ताकि आप इस लाइन से कंफ्यूज ना हो। एक होता है condensation, यानी कि जो वाटर वेपर है वो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया। एक होता है अब ये लिक्विड फॉर्म गिर रहा है, बरस रहा है, है ना, उसे कहते हैं precipitation. जैसे बादलों से पानी गिरा, है ना, या फिर कई बार कोहरा होता है और कोहरा झड़ता है, वो आपको दिखता है हल्की हल्की बूंदें हमारे ऊपर गिर रही हैं। अगर बहुत ज़्यादा फॉगी होती है सिचुएशन, उस केस में आप उसको precipitation बोल सकते हो। So precipitation is falling off of that condensed material on the earth surface, है ना। अगर वो गिर नहीं रहा, झड़ नहीं रहा, आ नहीं रहा सरफेस के ऊपर, तो तब तक आप उसे precipitation नहीं कह सकते हो। तो condensation हो गया, लेकिन और ज़्यादा जब condensation होता है, इतना हो जाता है कि वाटर होल्ड ही नहीं कर पा रहा, अ, हवा होल्ड नहीं कर पा रही उस, अ, कंटेंट को, और वो ग्रेविटी के अंडर गिरता है, तब उसे precipitation कहा जाता है। दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया? चलिए, तो यहाँ तक this was the introductory side. अब हम आएंगे एक एक करके condensation के Types पे। बहुत सिंपल सिंपल से कॉन्सेप्ट्स हैं। ड्यू, ड्यू जो ओस की बूंदें हम देखते हैं, ठंडी हवा है, उससे भी ज़्यादा रात में क्या होता है, अर्थ हीट छोड़ देती है, है ना। क्लियर अगर स्काईज होंगे, अ, कोल्ड नाइट्स होंगी, तो रेडिएशन फटाफट निकल जाएगा और अर्थ सर्फेसेस ठंडे हो जाएंगे। जो सॉलिड सर्फेसेस हैं वो जल्दी ठंडे हो जाते हैं और उनके आसपास की जो हवा है वो इन ठंडे सर्फेसेस के टच में आने से एकदम से कॉन्ट्रैक्ट होगी, उसकी, अ, जो Relative Humidity है वो बढ़ जाएगी और वो कंडेंस हो जाएगी, और जो वेपर्स हैं वो लिक्विड फॉर्म में उन सर्फेसेस पे सेटल हो जाएंगे, बिकॉज वो सरफेस के टच में आने से ठंडी हुई है, है ना। तो वो हवा जो सरफेस के टच में आई है वो और ज़्यादा ठंडे सर्फेसेस पे सेटल हो जाती है इन फॉर्म ऑफ ड्यू, यानी कि वाटर ड्रॉपलेट्स। बस इतनी सी बात है। तो मॉइस्चर डिपॉजिट हो जाता है वाटर ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में cooler surfaces of solid objects. Solid object क्योंकि ज़्यादा ठंडे हो जाते हैं, है ना। आप कोई ग्लास रख के छोड़ दो ठंडी हवा में, मतलब रात को बाहर सर्दियों में, और सो उसको टच करने में आपको सुबह ऐसा लगेगा कितना ठंडा है, और उसके ऊपर ओस जमी हुई आपको मिलेगी, ठीक है। सो कंडेंस, ये ड्यू क्यों बनती है? बिकॉज ऑफ कोल्डर सर्फेसेस। इसका रीजन ये सर्फेसेस हैं rather than nuclei in air. जैसे ऊपर जाके आपको हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई चाहिए condensation के लिए, यहाँ पे हाइग्रोस्कोपिक न्यूक्लियाई नहीं होता, लेकिन ये ठंडे सर्फेसेस होते हैं जिनके ऊपर हवा कंडेंस कर जाती है, ठीक है। और, अ, ड्यू होने के लिए dew point above freezing point होना ज़रूरी है, यानी कि ड्यू कभी भी आपको ऐसी जगहों पे नहीं मिलेगी जहां तापमान फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे हो, वरना तो बर्फ बन जाएगी, पानी फॉर्म में रहेगी ही नहीं। ड्यू तो लिक्विड होती है, लिक्विड वाटर होता है, तो ये कॉमन सेंस वाली बात है। फिर हम आते हैं फ्रॉस्ट पे। ये ड्यू थी, ये फ्रॉस्ट है। फ्रॉस्ट ड्यू का जमा हुआ फॉर्म है, सिंपल सी बात। तो जब ड्यू पॉइंट फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे है, यानी जीरो डिग्री और उससे नीचे होगा, तो पानी फॉर्म में तो रह ही नहीं सकती है ओस, तो वो क्या होते हैं, जो वाटर ड्रॉपलेट्स होने चाहिए थे लीव्स पे, वो जम करके अब आइस क्रिस्टल्स हो जाते हैं। और आ, ये इस तरह से जो भी वेजिटेशन या सॉलिड सर्फेसेस होते हैं उनको ढक लेते हैं, और ये पेड़ पौधों को बहुत नुकसान पहुंचाते हैं, बिकॉज अंदर का जो पूरा आ, स्ट्रक्चर है लीफ का, है ना, जो पूरा सेल मेम्ब्रेन्स वगैरह है वो बर्स्ट आउट हो जाती है एंड प्लांट फ्रॉस्ट बाइट हो जाती है, उसको सुना होगा। इंसानों को भी हो जाती है फ्रॉस्ट बाइट, जो आ, बहुत हायर ऑल्टीट्यूड्स और पहाड़ वगैरह चढ़ते हैं उनको आपने कभी सुना होगा कि फ्रॉस्ट बाइट होकर के वापस आए हैं, उंगलियां गल जाती हैं etcetera. Okay, so this is how it happens. So condensation जब बिलो फ्रीजिंग पॉइंट होता है, यानी कि ड्यू पॉइंट कितना है, जीरो डिग्री सेल्सियस से कम। क्या हो सकता है ड्यू पॉइंट इतना या फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे ड्यू पॉइंट जा सकता है? हो सकता है, अगर टेम्परेचर आसपास का कम है तो ड्यू पॉइंट भी कम हो जाएगा, है ना। हवा एकदम से, हवा को एकदम से माइनस फोर डिग्री टेम्परेचर मिला, बस ड्यू पॉइंट फ्रीजिंग पॉइंट से लो हो गया। फ्रीजिंग पॉइंट होता है जीरो डिग्री सेल्सियस, इतने पे पानी जम जाता है, और जब इससे कम टेम्परेचर होगा तो ड्यू नहीं बनेगी, फ्रॉस्ट बनेगी। मॉइस्चर जो होता है ग्राउंड सरफेस पे या ऑब्जेक्ट्स पे वो फ्रीज हो जाता है, आइसी डिपॉजिट्स बन जाते हैं। तो यहाँ डिपॉजिशन हो रहा है, ठीक है, डिपॉजिशन हो रहा है। सो फ्रॉस्ट हार्मफुल होता है क्रॉप्स के लिए बिकॉज वो उनको गला देता है। ओके, अब जब ऊपर का सरफेस जम गया तो अंदर जो वाटर होता है लीफ वगैरह के अंदर वो भी जम जाता है, जो मेम्ब्रेन्स हैं वो ब्रेक हो जाती हैं, सेल वॉल्स ब्रेक हो जाती हैं। This is how the plant dies. फिर हम आते हैं फॉग के ऊपर। ये कोहरा सुबह सुबह जो अभी भी आपको देखने को मिल रहा होगा इन दिनों। फॉग क्या होता है, जब टेम्परेचर बहुत ड्रॉप डाउन कर जाएगा तो जो हवा के अंदर वाटर वेपर्स हैं वो छोटे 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 टाइनी वाटर ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाएंगे और यहीं पे बादल फॉर्मेशन हो रहा है, इसीलिए वो आपको विजिबिलिटी ब्लॉकेज हो रहा है। तो fog is what? Cloud at lower altitude. इसी तरह से तो बादल बनते हैं, गर्म हवा होती है ऊपर उठती है, ठंडी होती है और बादल बन जाते हैं। यहाँ हवा उठ नहीं रही है, यहीं पे ठंडक हो गई तो यहीं पे जम गई हवा और उससे आपका फॉग बन गया। मैं बिल्कुल आम भाषा में समझा रही हूँ, टेक्निकल लैंग्वेज अभी देख लेते हैं। So type of low lying cloud number one, ठीक है, made of microscopic droplets of water suspended in lower layers of atmosphere. Microscopic droplets होते हैं इसलिए आप पानी की बूंदें नहीं देखते हो, है ना, और इसलिए वो गिरती नहीं है। लेकिन जब बहुत ज़्यादा Humidity हो और फॉग बहुत ज़्यादा बनेगा ऐसे केसेस में, अगर टेम्परेचर भी बहुत ठंडा है और उस केसेस में फॉग हल्का हल्का जब झड़ने लगता है तो आपको फील होता है, है ना। At that time you can say that fog is is precipitating, ठीक है। चलिए अब precipitation मैं आपको समझा चुकी हूँ। When the temperature of moist air mass fall suddenly, अभी तक तो वार्म थी हवा, जैसे अगर अभी सर्दियों के दिनों की भी आप बात करो, शाम तक सूरज रहता है तो गुनगुनी सी रहती है हवा, रात तक थोड़ी थोड़ी ठंडी होती है और अर्ली मॉर्निंग बहुत ठंडा हो चुका होता है। उस टाइम पे जब आप उठते हैं पाँच बजे छः बजे तो आपको फॉगी सिचुएशन देखने को मिलती है। जैसे जैसे सूरज आता है फॉगी सिचुएशन हट जाती है। वाई? बिकॉज अगेन टेम्परेचर हवा का बढ़ गया है, है ना। फिर वापस से ये जो मॉइस्चर था ड्रॉपलेट्स वाला वो वापस से वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। चलिए, मॉइस्चर जो है वो जनरेट होता है लोकली, ऐसा नहीं है कि पूरे शहर पे कोहरा हो, नहीं, जहाँ पे मॉइस्चर ज़्यादा होगा वहाँ पे ज़्यादा फॉग देखने को मिलेगा। अगर आसपास कोई वाटर बॉडी है, लेक है, ओशन है या मॉइस्ट ग्राउंड है तो वहाँ पे फॉग ज़्यादा देखने को मिलेगा। ठीक है, जैसे मान लीजिए आप रह रहे हैं और आपके आसपास कोई घर बन रहा है और उस पर तराई हो रही है, तराई समझते हैं ना, सीमेंट को पानी दे देते हैं, गीला रखते हैं, तो अगर आसपास बहुत तराई हो रही है तो फॉग ज़्यादा देखने को मिलेगा, है ना। डेजर्ट एरियाज में फॉगी सिचुएशन नहीं देखने को मिलती इतनी, वाई? बिकॉज मॉइस्चर कंटेंट नहीं होता है ज़्यादा। फाइन, चलिए, विजिबिलिटी जो होती है फॉग में वो लेस देन वन किलोमीटर होती है। ये एविएशन इंडस्ट्री के पैरामीटर्स के हिसाब से बताया जा रहा है। Okay, internationally recognised definition of fog इसको माना जाता है कि अगर एक किलोमीटर से आगे दूर तक हम नहीं देख पा रहे हैं तो जो सिचुएशन प्रिवेल हो रही है उसको हम फॉग कहते हैं। फिर हम आते हैं स्मॉग पे। स्मॉग क्या होता है? फॉग और स्मोक को जब आप मिला देंगे तो वो स्मॉग बन जाता है। फॉगी सिचुएशन है, लेकिन इस फॉग में सिर्फ वाटर वेपर ही नहीं है, इसमें धुआं भी मिक्स हो गया है। तो क्या होगा, यहाँ पे देखो, जो दिल्ली में अक्सर हमको देखने को मिलता है, स्मॉगी सिचुएशन हो जाती है। और ये ज़्यादा जानलेवा है या खतरनाक है हमारे लिए, बिकॉज जब हम इनहेल करते हैं तो वो धुआं भी हमारे अंदर जा रहा है और इसमें विजिबिलिटी और पुअर हो जाती है। ठीक है, तो जहाँ पे पोल्यूशन और स्मोक ज़्यादा होगा वहाँ स्मॉग बन जाता है, जहरीला कोहरा, जहरीला धुआं। फिर एक टर्म आती है mist. What is it? Mist. Mist और फॉग एक जैसे सिनेरियोज हैं, सिर्फ दो तीन माइनर से डिफरेंसेस हैं। पहला और मेजर डिफरेंस रादर एक ही है, विजिबिलिटी का। ठीक है, डेंसिटी और विजिबिलिटी दो ही चीज़ों में फ़र्क है। ये होती है मिस्ट, अक्सर हायर ऑल्टीट्यूड्स पे देखने को मिलती है। Mist is again form because of drop in temperature. बहुत ह्यूमिड हवा है, गर्म हवा थी और एकदम से ठंडी हो गई तो वो मिस्ट बन जाती है। लेकिन मिस्ट में क्या होता है, जो पानी की बूंदें होती हैं ना, वो आपस में थोड़ी जुड़ जुड़ के बहुत फाइन ड्रॉपलेट्स नहीं रहती, कंपेरेटिवली थोड़ी बड़ी ड्रॉपलेट्स रहती हैं एज कंपेयर टू फॉग। उस वजह से क्या होता है कि दो ड्रॉप्स के बीच में गैप थोड़ा ज़्यादा होता है। फॉग और मिस्ट, फॉग में छोटी छोटी बूंदें बहुत पास पास हैं, ओके, तो फॉग हेजी सिनेरियो थोड़ा डेंस होता है, फॉग इज डेंसर, डेंस होता है। और मिस्ट में ड्रॉपलेट्स थोड़े बड़े होंगे और इसलिए बीच बीच में थोड़े गैप्स आ जाते हैं, इट इज लेस डेंस। और क्योंकि ये लेस डेंस होती है mist, mist is less dense, और इस वजह से विजिबिलिटी आपको दूर तक दिख जाती है। ठीक है, एक किलोमीटर तक नहीं रहता, you can have a visibility better than fog. Okay, so सबसे पहली चीज मिस्ट जो होती है वो लोअर डेंसिटी वाली होती है, इसमें भी सस्पेंशन होता है एयर ड्रॉपलेट्स का, वाटर ड्रॉपलेट्स का, और इसमें ज़्यादा मॉइस्चर होता है फॉग के मुकाबले।
और डेंसिटी कम होती है और आप एक किलोमीटर से ज़्यादा दूरी तक देख सकते हैं। बस ये थोड़े बहुत डिफरेंसेस हैं, अदरवाइज मोर और लेस सेम फिनोमिनन से मिस्ट और फॉग दोनों बनते हैं। फिर हम बात करते हैं हेज की। एक टर्म होती है हेज। अच्छा, इसका वाटर वेपर से कोई लेना देना नहीं है, पर क्योंकि हम विजिबिलिटी से रिलेटेड बातें कर रहे हैं इसलिए हम हेज भी आपको बता देते हैं। हेज इज धुंधला हो जाना, है ना, एक धुंधली सी लेयर हो जाती है। जब आंधी आती है, आंधी के बाद भी धुंधली सी लेयर जमी हुई होती है एटमॉस्फेयर में, तो हेज ड्राई पार्टिकल्स की वजह से होता है, वाटर वेपर की वजह से नहीं होता। क्लियर रहिएगा इसमें। सनलाइट जब छोटे छोटे ड्राई पोल्यूशन पार्टिकल्स एयर में एक्सपीरियंस करती है और उसकी वजह से लाइट स्कैटर हो जाती है, तो दिखने में हमें इशू होता है। एग्जाम्पल, परफेक्ट एग्जाम्पल है आंधी, ठीक है, और उसकी वजह से ये हेज होता है। ठीक जी, चलिए, तो यहाँ तक तो बात हो गई हमारी condensation की, जो मॉइस्चर था वेपर फॉर्म में वो लिक्विड फॉर्म में चेंज हो गया। अब हम बात करेंगे precipitation की। अभी तक लेकिन ये जो मॉइस्चर है ना, हवा ने होल्ड कर रखा था, है ना। जब हमने कोहरे की बात की, हवा ने होल्ड कर रखा है। जब हमने मिस्ट की बात की, हवा ने होल्ड कर रखा है। ड्यू के केस में बाहर इसलिए आ गया बिकॉज ठंडे सरफेस की वजह से बाहर आया, हवा ने तो अदरवाइज होल्ड ही कर रखा था, राइट। अब हम बात करेंगे precipitation की, जिसमें हवा में इतना ज़्यादा वाटर कंटेंट हो जाता है, condensation होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है, और अब वाटर इतना ज़्यादा हो गया है कि होल्ड नहीं कर पा रही है हवा, ग्रेविटी के पुल में वो गिरने लगता है, ठीक है। उस उस सिचुएशन को व्हेन वाटर और any form of water is falling down on the surface is called precipitation. Got it? चलिए, और इसका प्रिकर्सर क्या होता है? Precipitation होने से पहले हमेशा condensation होगा, है ना। चलिए, so after condensation of water vapour, release of moisture, this is important, release of moisture is known as precipitation. Okay, और वो रिलीज कहाँ होगा? धरती के सरफेस की टुवर्ड्स आएगा, बिकॉज ग्रेविटी के पुल में आता है ये। कंटिन्यूअस condensation जो होता है फ्री एयर में, उससे पार्टिकल्स बढ़ते जाते हैं, राइट। मॉइस्चर आ रहा है, क्लाउड्स बन रहे हैं, पार्टिकल्स बन रहे हैं, फॉग बन रहा है, पार्टिकल्स बन रहे हैं, ऐड होते जा रहा है, होते जा रहा है, तो वो पार्टिकल्स और बड़े होते जा रहे हैं, और अब इतने बड़े हो गए, इतने ज़्यादा हो गए हैं कि वाटर होल्ड नहीं हो पा रहा, हवा उसको छोड़ देती है ग्रेविटी पुल में। तो रेजिस्टेंस जो है हवा का वो फेल हो जाता है to hold them against the force of gravity, और वो अर्थ की तरफ गिरते हैं as precipitation. Now precipitation solid भी हो सकता है, लिक्विड भी हो सकता है, जानते होंगे। अब देखो, अगर हम फॉर एग्जाम्पल राजस्थान में रह रहे हैं तो जो precipitation होगा वो लिक्विड फॉर्म में होगा, यहाँ बर्फ नहीं गिरती। लेकिन अगर आप नॉर्दर्न हिमालय साइड जाएंगे तो वहाँ precipitation सॉलिड फॉर्म में भी हो सकता है, लिक्विड फॉर्म में भी हो सकता है, depending on the temperature, right. कई जगहों पे सिर्फ सॉलिड फॉर्म में होता है, वहाँ पे स्नो ही गिरती है। So it can take place in solid और लिक्विड फॉर्म। जब वो वाटर फॉर्म में या लिक्विड फॉर्म में होता है तो उसको Rainfall बोलते हैं। Rainfall का एक तरी एक एक वेराइटी ड्रिजल भी कहलाता है, जब बहुत हल्की और छोटे छोटे साइजेस की बूंदें होती हैं और बहुत हल्की होती हैं, पढ़ेंगे आगे। तो बेसिकली अगर लिक्विड फॉर्म में है तो Rainfall है, अगर वो सॉलिड फॉर्म में है यानी कि ज़ीरो डिग्री से नीचे अगर precipitation हो रहा है तो ऑफकोर्स वाटर फॉर्म में नहीं होगा, तो वो स्नोफॉल में होता है। ओके, तो ये हो गया। और उसके अलावा स्लीट, हेल, कुछ और फॉर्म्स भी हैं जो हम पढ़ेंगे। स्नोफॉल और हेल्स में फ़र्क होता है, स्ट्रक्चर का फ़र्क होता है, बनने के तरीके का फ़र्क होता है, वो सारी चीज़ें अभी हम देखेंगे। ओके, सो precipitation क्या होता है समझ में आ गया, condensation से कैसे डिफरेंट है समझ में आ गया। अब हम चलते हैं कितने तरह का precipitation है। वैसे हमने देख लिया है precipitation को अगर स्टेट में डिवाइड करें यानी लिक्विड में या सॉलिड में है तो दो तरह से हो सकता है। सॉलिड फॉर्म का precipitation हेल, जिसे हम ओलावृष्टि भी कहते हैं। स्लीट, स्लीट होती है बारिश के साथ साथ छोटी छोटी आइस क्रिस्टल, आइस भी गिर रही है, है ना, वो भी अभी हम देखेंगे। स्नो, बर्फबारी आप जानते हैं। ग्लेज, ग्लेज होता है कि गिरती तो बारिश है, नीचे आके जम जाती है because surface बहुत ठंडा है। Okay, so again it has got to do with surface, ये भी सरफेस से लेना देना है ग्लेज का, है ना। और लिक्विड फॉर्म ऑफ precipitation में एक तो ड्रिजल आ जाता है, अगर आप साइज के बेसिस पे डिफ्रेंशिएट करें तो वैसे तो रेन होती है लिक्विड में, लेकिन उसमें भी अगर आप साइज डिफ्रेंशिएशन देखें तो एक रेन हो जाएगी, एक ड्रिजल हो जाएगा। ओके, ये आप चाहें तो एग्जाम में यूज कर सकते हैं। अब हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। स्नोफॉल, precipitation जब सॉलिड हेक्सागोनल आइस क्रिस्टल्स के फॉर्म में हो, फ्रोजन मूवी अगर देखी हो आपने, सो उसमें ये आइस क्रिस्टल फॉर्म दिखाया जाता है, हेक्सागोनल क्रिस्टल होता है ये आइस का, है ना। एक आइस क्रिस्टल जो होता है वो इस शेप का होता है। तो जब बादलों में से सीधे आइस क्रिस्टल गिर रहे हैं तब जो फॉर्म ऑफ precipitation कहलाता है वो स्नोफॉल कहलाता है। अब ये सिंगल आइस क्रिस्टल के तौर पे नहीं गिरते, जब आइस क्रिस्टल निकलते हैं तो रास्ते में एक दूसरे से जुड़ते जाते हैं, बिकॉज ये हेक्सागोनल स्ट्रक्चर आपस में जुड़ जाते हैं और तब बन जाता है स्नो फ्लेक। ओके, और वो स्नो फ्लेक नीचे गिरता है, बड़े बड़े होते हैं स्नो फ्लेक और, और जो क्रिस्टल्स होते हैं वो बहुत छोटे छोटे होते हैं, पर इनका शेप कैसा होता है, हेक्सागन, छह साइड वाला जो होता है हेक्सागन। सो precipitation जब सॉलिड हेक्सागोनल क्रिस्टल फॉर्म में होता है तो स्नोफॉल कहलाता है। क्या कहलाता है? स्नोफॉल। ओके, और जब बहुत ज़्यादा ठंडक होती है ना, एक्सट्रीम ठंडक होती है तो स्नोफॉल होती है। और जब इतनी ठंड नहीं है, ऑफकोर्स फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे है टेम्परेचर, पर बहुत एक्सट्रीमली फ्रीजिंग टेम्परेचर नहीं है, तो स्नोफ्लेक्स गिरते हैं बिकॉज ये आपस में जुड़ जाते हैं गिरते गिरते। बादलों से तो स्नो क्रिस्टल ही निकले लेकिन रास्ते में जुड़ गए और स्नो फ्लेक बना लिया। तो दो टर्म्स आपने सुनी, स्नोफॉल एंड स्नो फ्लेक जब गिरते हैं तो स्नो फ्लेक्स बोलते हैं उनको, स्नोफॉल नहीं बोलते। आम भाषा में हम इन दोनों को सेम बोलते हैं, लेकिन मीटरोलॉजी की डेफिनेशन में दोनों डिफरेंट हैं। स्नोफॉल में क्रिस्टल्स गिर रहे होते हैं, स्नोफ्लेक में क्रिस्टल का क्लस्टर गिर रहा होता है, ठीक है, they both are different in meteorology. अब आम भाषा में दोनों सेम थिंग है। चलिए, सो मॉइस्चर जो है वो हेक्सागोनल क्रिस्टल के फॉर्म में रिलीज हुआ है बादलों में से, और इस केसेस में condensation किस टेम्परेचर पे हुआ होगा? फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे हुआ होगा, तभी क्रिस्टल्स बन गए हैं, है ना। माइन्यूट क्रिस्टल बन जाते हैं वाटर वेपर से डायरेक्टली, यानी वाटर वेपर जो था वो सीधे क्रिस्टल में कन्वर्ट हो गया, और ऐसे केसेस में क्या कहा जाता है? Deposition. Okay, ice crystal individually आते हैं क्लाउड से, लेकिन रास्ते में वो स्टिक हो जाते हैं और क्लस्टर या स्नो फ्लेक्स बना लेते हैं। और ऐसा कब होता है? जब बहुत एक्सट्रीमली कोल्ड टेम्परेचर नहीं हो, फ्रीजिंग पॉइंट से बिलो हो, but not that extreme. Okay, ये मैंने आपको थोड़ा वे बियॉन्ड बता दिया, आप इतना भी पढ़ेंगे और लिखेंगे, इवन that is right. ना स्नो क्रिस्टल जो होते हैं वो 0.5 टू 5 मिलीमीटर, अ, साइज के होते हैं, और जो फ्लेक्स होते हैं वो बड़े होते हैं, ऑफकोर्स अबाउट 10 एम एम साइज तक हो सकते हैं, some even reach up to 400 millimetre. Okay, so flakes are larger of course. फिर हम बात करते हैं हेल की, ओला। अभी जो ओले होते हैं ये क्या होते हैं? सो, ये आपने देखे होंगे कई बार ओले गिरते हुए। थोड़ा बड़ा साइज जब होता है तो उसको हेल कहा जाता है, छोटा साइज होता है तो दूसरी टर्म होती है उसके लिए, है ना। सो दीज आर हेल्स। जब पानी की बूंद निकली बादल से पानी के तौर पे होते हैं, जो हेल्स होते हैं वो, अ, आइस फॉर्म में नहीं निकलते क्लाउड से, वो निकलते वाटर फॉर्म में ही है, लेकिन through the, uh, you know layers वो आइस में कन्वर्ट हो जाते हैं। कैसे? तो हेल्स कब गिरते हैं? थंडरस्टॉर्म में यूजुअली गिरते हैं, जब बिजली चमक रही है, बादल गड़गड़ा रहे हैं, बहुत काले बाद-, बादल हैं, यानी निम्बस फॉर्म ऑफ क्लाउड्स होते हैं, क्यूमुलोनिम्बस पर्टिकुलरली, तब हेल्स गिरते हैं। तो जब बारिश गिरी, बारिश गिरी तो ये हे, ये जो, अ, पूरा थंडर वाला माहौल था, तो ये अप, अपवर्ड जो, अ, एयर करंट्स जाते हैं उनके साथ ये पानी की बूंदें ऊपर चली जाती हैं, थोड़ा गिरती हैं पानी की बूंदें, लेकिन हायर एलिवेशन पे चली जाती हैं और वहाँ ज़्यादा ठंडक होती है, इसलिए जम जाती हैं। फिर जब गिरती हैं तो इनका सरफेस क्योंकि ठंडा है, आसपास की बूंदें और इनसे चिपकती जाती हैं और ठंडी होती जाती हैं, और इस तरह से बड़ा बॉल ऑफ आइस बन जाते हैं। You got the process, ठीक है। तो स्नो का प्रोसेस अलग होता है, स्नो क्रिस्टल के फॉर्म में ही निकलती है क्लाउड से, लेकिन ये रेन फॉर्म में निकलते हैं, लेकिन फिर अपवर्ड, अ, चले जाते हैं विद द एयर करंट, जिस वजह से ठंडे होके आइस आइस में कन्वर्ट होते हैं, और फिर इनके ऊपर कोटिंग पे कोटिंग होती जाती है। That is why they attain the bigger sizes. Now अब हम पढ़ लेते हैं, things are clear. So, uh, rain, uh, drops जब रिलीज होती हैं क्लाउड से, वो सॉलिडिफाई हो जाती हैं सॉलिड पीसेस ऑफ आइस में, और तब वो अर्थ सरफेस पे पहुंचती है, तो उन्हें हेल कहा जाता है। So they are rain water passing through colder layers. Now जो रेन वाटर होता है वो अपवर्ड थंडर स्टॉर्म अपड्राफ्ट्स आ, से ऊपर चला जाता है। अपड्राफ्ट यानी ऊपर मूविंग करंट्स, है ना, एक्सट्रीमली कोल्ड एरियाज में जहाँ वो फ्रीज हो जाते हैं और फिर, अ, इनके साथ जब रेन वाटर कोलाइड करता रहता है और वो ठंडा होता जाता है, जमता जाता है, तो ये बड़ा साइज अटेन कर लेते हैं। Okay, so they have many concentric layers, एक लेयर उसके ऊपर दूसरी, उसके ऊपर तीसरी, इस तरह से इनका साइज बढ़ जाता है और ये एट एम एम से बड़े होते हैं तो ही हेल कहलाते हैं। और किस तरह के क्लाउड से बनते हैं ये? क्यूम्यूलोनिम्बस क्लाउड्स ही हेल्स प्रोड्यूस करते हैं। ओके, थंडर क्लाउड्स। और ये डिस्ट्रक्टिव होते हैं, बड़े-बड़े, इतनी बड़ी-बड़े बर्फ के गोले गिरेंगे तो जिस पे भी गिरेंगे नुकसान ही करेंगे, फसल हो चाहे इंसान हो। ओके, फिर हम चलते हैं जो मैंने आपको कहा था बाकी फॉर्म्स ऑफ आइस जब गिरती है तो उन्हें हेल्स नहीं कहते, उनके लिए अलग-अलग नेम है। स्लीट या आइस पेलेट्स, एक और फॉर्म होता है Precipitation का, स्लीट या आइस पेलेट्स। नाउ ये जो होते हैं ये भी फ्रोजन रेन ड्रॉप्स होती हैं। ओके, या फिर जो स्नो गिर रही थी बीच में गर्म लेयर्स आई तो मेल्ट हो गई, फिर ठंडी लेयर आई तो वापस जम गई, है ना। तो अर्थ पे गिरने से पहले रास्ते में अगर कोई ठंडी लेयर मिल जाएगी, राइट, तो जो पानी की बूंदें गिर रही थी वो जम जाती हैं और फिर वो गिरती हैं, तो थोड़ा पानी पहुँच गया, थोड़ी, अ, बर्फ़ पहुँच गई, इस तरह से जो Precipitation होता है उसको स्लीट कहा जाता है, राइट। ये देखिए थोड़ी वाटर ड्रॉप्स भी हैं और थोड़ी आपको आइस फॉर्म्स भी दिखेंगी। दिस इज स्लीट, ट्रांसपेरेंट से बस वाटर ड्रॉप थी और उसी साइज की होती है ये, ये बड़ी नहीं होती, जितने साइज का वो रेन ड्रॉप होना था वही रेन ड्रॉप जम जाती है सरफेस पे पहुँचने से पहले, बिकॉज बीच में इनको कोई ठंडी लेयर मिल गई होती है और उस वजह से ये प्रोड्यूस होते हैं, ठीक है। So when layer of air above freezing point यानी वार्म एयर एक सब फ्रीजिंग लेयर के ऊपर होती है, यानी ऊपर है वार्म एयर, यहाँ से, आ, ये बारिश गिर रही है, okay, rain is coming down, और नीचे आ गई एक सब फ्रीजिंग यानी फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे है ये हवा, फ्रीजिंग पॉइंट से नीचे है ये लेयर। अब ये बूंद जब इसको क्रॉस करेगी तो ये जम जाएगी, जम जाएगी और जब वो सरफेस तक पहुंचेगी तो वो जमी हुई बूंद के तौर पे गिरती है। ओके, सो तब ऐसा होता है। और रेन ड्रॉप जो है वो स्मॉल पेलेट्स ऑफ आइस के तौर पे नीचे गिरती हैं and mixture of rain and ice भी हो सकता है। इनका साइज वन से टू पॉइंट फाइव एम एम तक होता है, they are smaller in size. Okay, अब कुछ और फॉर्म्स भी यहीं देख लो, let me show it to you. ये देखिए जब स्नो गिरती है तो ये ऐसे इंडिविजुअल आइस क्रिस्टल्स होते हैं जो एक के ऊपर एक के ऊपर एक गिरते जाते हैं और वो बहुत सॉफ्ट सी होती है, है ना। ये हमने हेल पढ़ा, जब बहुत सारी कोटिंग हो जाएगी रेन ड्रॉप के ऊपर ही तो ऐसा होता है रेन ड्रॉप जम जाती है। ये इंडिविजुअल रेन ड्रॉप जमी और वो स्लीट के तौर पे गिरी। और ये एक और होता है जिसे ग्रॉपिल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ग्रॉपिल। ग्रॉपिल जो है वो हेल जैसा ही है लेकिन छोटे साइज में होता है। Fine, so this is graupel. ये भी आइस पैलेट्स की तरह ही गिरते हैं। और, uh, this, these are the four forms of below freezing point वाले प्रेसिपिटेशंस।
चलिए, अच्छा, ज़रूरी नहीं है कि जो हेल्स हैं या ये जो ग्रॉपल्स हैं ये सर्दियों के मौसम में ही गिरेंगे या वहीं गिरेंगे जब बहुत ठंडक हो, नो, बिकॉज इनका लेना देना ग्राउंड टेम्परेचर से नहीं, इनका लेना देना ऊपर के टेम्परेचर से ज़्यादा होता है, है ना। चलिए, सो, अगले पॉइंट पे आते हैं हम, ग्लेज एंड राइम। ग्लेज क्या होता है? ये बारिश की बूंदें हैं, जब वो नीचे गिरती हैं बड़ी बड़ी बूंदें, they got to be bigger bigger rains, rain drops जब सरफेस पे गिरती हैं और सरफेस बहुत ठंडा है तो वो नीचे गिरते ही जम गई, ठीक है, दैट बिकम्स ग्लेज। अगर वो ट्रांसपेरेंट एयर, ट्रांसपेरेंट आइस की तरह जमी है तो उसको ग्लेज कहते हैं, अगर उसमें मिल्किश अपीयरेंस है तो उसको राइम कहा जाता है। और कई बार ऐसा भी होता है कि स्नो थी, स्नो मेल्ट हुई और फिर वापस जम गई, तो भी ग्लेज बनते हैं, ठीक है। So glaze occurs when rain और ड्रिजल ठंडे ऑब्जेक्ट या सरफेस के टच में आती है जो कि जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे हो। आइस अगर क्लियर होगी तो ग्लेज कहलाएगी, मिल्की होगी तो राइम कहलाएगी। और ऑफ कोर्स ये डिफिकल्ट कंडीशंस प्रोड्यूस कर देती है, चलोगे कैसे, गाड़ियाँ कैसे चलाओगे। और इस तरह की बारिश को जो कि ग्लेज या राइम प्रोड्यूस करती है उसको फ्रीजिंग रेन भी कहते हैं। ओके, तो ये थे various forms of precipitation. Now moving over to rain, ठीक है। अभी तक तो हमने फ्रीजिंग पॉइंट से रिलेटेड या जो ठंडे फॉर्म में गिर रहे हैं, अब हम लिक्विड फॉर्म ऑफ precipitation पे चलते हैं, रेन पे। अभी तक हमने सॉलिड फॉर्म ऑफ precipitation देख लिया। रेन जो होता है वो लिक्विड वाटर है जो कि ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में बादलों से गिर रहा है, हमें पता है। अच्छा, इंटेंसिटी के बेसिस पे कि कितनी बारिश हो रही है, है ना, कितने एम एम बारिश हो रही है, कितने से टाइम में हो रही है, इंटेंसिटी कैसे नापी जाती है? डीपी अपॉन डी टी, यानी volume of precipitation upon time of precipitation, कितनी बारिश हुई और कितने समय में हुई, उससे आप इंटेंसिटी मेजर करते हो। और इंटेंसिटी के बेसिस पे तीन तरह से आप बारिश को डिफ्रेंशिएट कर सकते हो, lighter rains, moderate rains and heavy rains. Lighter जो वन से 2.5 mm तक उनका इंटेंसिटी आया, एक जिनका 2.5 से 7.5 और जो 7.5 mm से ज़्यादा बारिश दर्ज होती है उसे हाई इंटेंसिटी रेन्स या हैवी रेन्स कहा जाता है, ठीक है। और किससे मेजर करते हो आप रेन कितनी हुई है कितनी नहीं हुई है? रेन गेज या रेन गॉज जैसे भी आप प्रोनाउंस करना चाहें, this is the instrument which measures rain. Time एक सेट किया जाता है और इसमें अलग अलग इंडिकेटर्स दिए हुए कितना पानी आ रहा है इसमें, ठीक है। चलिए अब हम आते हैं ड्रिजल क्या होता है। रेन पे अभी आएंगे, रेन की Types पढ़ेंगे। ड्रिजल क्या होता है? तो ड्रिजल भी लिक्विड फॉर्म ऑफ precipitation है रेन की तरह ही, लेकिन इसमें बहुत fine sprinkles of very small drops गिरती हैं, तो ये प्रॉपर रेन नहीं होती। आपने फुहार जो हम बोलते हैं ना, बारिश की फुहार आ रही है, चार पांच बूंदें गिर रही है, ज़्यादा नहीं हो रहा कुछ, तो उस तरह की बहुत छोटी ऐसी ड्रॉप्स जो कि हवा से भी इधर उधर हो जाती हैं ईजिली, है ना, तो उनको ड्रिजल कहा जाता है। They appear to float in the air और ये usually stratus form of clouds से प्रोड्यूस होती है, बिकॉज स्ट्रेटस क्लाउड्स बहुत ज़्यादा थिक क्लाउड्स होते ही नहीं है, थोड़ी बहुत बारिश की और बस हल्की फुल्की सी उन्होंने बूंदें प्रोड्यूस कर दी। और इनका जो डायमीटर होता है बहुत छोटे साइज की है, तो पॉइंट फाइव एम एम तक ये इनका साइज होता है, डायमीटर होता है। और इनकी जो इंटेंसिटी होती है less than one millimetre per hour जितना ये इंटेंसिटी से आती हैं, ठीक है। एक और टर्म होती है वर्गा। वर्गा वर्गा क्या होती है, देखो ये डायग्राम आपको या पिक्चर आपको जो दिख रही होगी, बादलों से कुछ लाइंस आपको दिख रही है निकलती हुई, जैसे बारिश हो रही है, लेकिन वो ज़मीन तक नहीं पहुंचती। तो वर्गा वो फॉर्म ऑफ रेन है जो बादल से निकलती है पर नीचे टेम्परेचर इतना ज़्यादा है कि वो इवेपोरेट होके ख़त्म, ज़मीन तक नहीं आती, तो उसको कहते हैं वर्गा। रेन ड्रॉप्स जो इवेपोरेट हो जाती है before reaching the ground, because एक ड्राई और वार्म लेयर ऑफ हवा से वो गुजरी, तो क्योंकि ड्राई हवा थी उसने वो सारा मॉइस्चर खुद ही होल्ड कर लिया, वो पूरी खाली थी, बोले आने दो पानी हम रख लेते हैं, ज़मीन को क्यों दे, तो वो वर्गा हो जाती है। ओके, चलिए अब हम आते हैं Types of Rainfall पे। Rainfall को अगर हम ओरिजिन के बेसिस पे कि Rainfall ओरिजिनेट कैसे हुई, क्या कारण था इस Rainfall के होने का, है ना, हवा राइज होगी तो ही Rainfall होगी हमें पता है, पर ये हवा राइज क्यों हो रही है, इसके डिफ्रेंशिएटिंग फैक्टर के बेसिस पे हम तीन तरह की Rainfall पढ़ेंगे। एक है कन्वेक्शनल, ओरोग्राफिक जिसे Relief Rainfall भी कहते हैं, या साइक्लोनिक जिसे Frontal Rainfall भी कहते हैं। यही समझो, बिल्कुल बच्चों जैसा टॉपिक है, कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है इसमें। ऑफकोर्स अलग अलग भी समझाऊंगी और डायग्राम भी देखेंगे हम। कन्वेक्शनल, कन्वेक्शनल करंट्स क्या होते हैं, हमने पढ़े थे कि हीट जो है वो ट्रांसफर होती है कंडक्शन से, कन्वेक्शन से, एडवेक्शन से, याद है? कंडक्शन जब सरफेसेस टच में आएंगे एक दूसरे के, कन्वेक्शन जब एयर करंट्स प्रोड्यूस होंगे, नीचे गर्म हवा थी, धरती गर्म थी, उसने ऊपर की हवा को गर्म किया, वो राइज हुई, ऊपर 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 जाते गए, तो जब गर्मी से एयर करंट्स ऊपर मूव करते हैं उसे कन्वेक्शन कहते हैं, और इस वजह से जो रेन प्रोड्यूस होती है उसे Convectional Rainfall कहते हैं। तो आपने कभी सुना है कि जब बहुत गर्मी होती है ना, बहुत उमस और बहुत गर्मी होती है, घर के बड़े बुजुर्ग कहते हैं बहुत गर्मी हो रही है, बारिश आएगी बहुत जल्दी, ये Convectional Rainfall है, कभी भी आ जाती है, जहां कहीं भी तेज गर्मी एकदम से होगी तो रेन आ जाती है, थोड़ी सी देर के लिए आती है, बहुत तेज रेन आती है, थोड़ी सी देर के लिए आती है, मौसम खुल जाता है वापस। बहुत गहरे बादल नहीं बनते इसमें कि पूरा आसमान बादलों ही बादलों से घिर गया, नहीं, थोड़ी देर के लिए बादल आए, बारिश हुई, क्लियर स्काईज। ओके, ये होती है Convectional Rainfall, usually equatorial region में आपको देखने को मिलेगी, या जहां बहुत गर्मी होती है वहां देखने को मिलेगी, ठीक है। तो टेम्परेचर रीजन की वजह से जब Rainfall आई। फिर आती है ओरोग्राफिक या relief, relief features, physical features. तो अगर यहाँ पे समुद्र है और यहाँ पहाड़ है, यहाँ से वार्म विंड करंट चले, यहाँ पहाड़ था तो मजबूरन इनको ऊपर ऊपर उठना पड़ा, ऊपर उठे तो ठंडे हुए, कंडेंस हुए, बादल बने, यहाँ पे बारिश कर दी।
तो ये विंड्स उठी क्यों? ये पहाड़ नहीं होता तो नहीं उठती ना, सीधी चली जाती। तो ये इस रिलीफ फीचर की वजह से उठी, है ना, और इस रीजन से दिया गया ओरोग्राफिक या Relief Rainfall. बाकी ऊपर उठ गई हवा तो सेम तरह से काम करेगी, ऊपर उठेगी, ऊपर क्योंकि, अ, जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है वो कम है तो वो एडियाबैटिकली एक्सपैंड करेगी, टेम्परेचर ठंडा होगा, टेम्परेचर ठंडा होगा तो Relative Humidity बढ़ेगी और condensation होता रहेगा, तो एक पॉइंट आएगा जब वो होल्ड नहीं कर सकती वाटर को और वो प्रेसिपिटेट कर जाएगी। सेम तरीके से होगी बारिश, तो बस उठ कैसे रही है हवा वो समझना है हमें। फिर तीसरा आता है साइक्लोनिक या Frontal Rainfall. साइक्लोन्स और एंटी साइक्लोन्स हम अगले लेक्चर में पढ़ेंगे, लेकिन इतना तो आप समझ चुके हो कि अगर लो प्रेशर होता है सेंटर में तो विंड्स उसकी तरफ चलना शुरू होती हैं, because winds की टेंडेंसी होती है high pressure to low pressure move करना, है ना। जब हवाएँ आती हैं साथ में, तो जब दो तरफ से हवाएँ आ रही हैं टकराएँगी, उठेंगी। डोलड्रम्स में क्या होता था, क्या होता था डोलड्रम्स में? ट्रेड विंड्स कैसे उठती थी? तो डोलड्रम्स में बीच में इक्वेटोरियल लो प्रेशर होता है, हाँ, डोलड्रम्स में ये हवाएँ आना चालू होती हैं, ट्रेड विंड्स दोनों आती हैं और उठती हैं ऊपर। This is how it happens, right. तो जब लो प्रेशर की वजह से या प्रेशर डिफरेंस की वजह से बारिश होती है तो Cyclonic Rainfall बोलते हैं या Frontal Rainfall. फ्रंट्स क्या होते हैं? यहाँ से वार्म एयर करंट आ रहा है, यहाँ से कोल्ड एयर करंट आ रहा है, कोल्ड नीचे चला जाएगा, वार्म ऊपर उठ जाएगा, है ना, because ये डेंसर नहीं होता, ये डेंस होता है। अब जब ये ऊपर उठेगा तो ऊपर उठेगा, ठंडा होगा, बारिश करेगा, राइट। और, आ, आपस में भी जब ये टच होंगे, अच्छा ये तो फ्रंट हो गए, एक नॉन फ्रंटल भी हम पढ़ेंगे, उसमें क्या होता है कि जो वार्म फ्रंट है वो अपनी जगह पे, ये वो हवा कहीं नहीं जा रही है ना, लो प्रेशर होता ही है, वो रुकी हुई है अपनी जगह पे। जो कोल्ड विंड है वो उसकी तरफ आ रही है। अब जब कोल्ड विंड और वार्म विंड की मिक्सिंग होगी तो जो वार्म विंड है वो कंडेंस होगी, प्रेसिपिटेट करेगी, बारिश होगी, ठीक है। तो ये बस रीजंस हैं जिनकी वजह से बारिश होती है। तीन तरह से हमने बांट दिया, आपको सब समझ में आ चुका होगा अगर अभी तक Climatology फॉलो कर रहे हो तो। ये सब अपने आप समझा समझाया है। अब देख लो फटाफट से लिखा हुआ है, स्क्रीनशॉट ले सकते हो, नोट्स ले सकते हो, पीडीएफ आपको मिल जाएगी parcham classes डॉट इन पे, ओके। एंड, uh, अगर आपको पीडीएफ बैंक चाहिए पूरा, जिसमें सारी पीडीएफ सभी सब्जेक्ट्स की अभी तक की सारी एंड आगे आने वाले एक साल तक की, तो वो आप Parcham ऐप से ले सकते हैं, ठीक है जी। एक्स्ट्रा जानकारी के लिए thank you बोलिए। <laughs> आगे चलते हैं। सो Convectional Rainfall या कन्वेक्टिव Rainfall, जो मैंने बताया सब कुछ यही लिखा हुआ है कि, अ, मॉइस्ट एयर थी, है ना, और, अ, गर्म हुई because surface बहुत गर्म था, गर्मियों के दिनों में ही होती है, ऐसी जगहों पे ही होती है जहाँ गर्मी होती है, तो हेयर लाइट हुई, राइज हुई, कन्वेक्टिव करंट्स बने, ऊपर गई, हीट लूज की। कैसे लूज की? एडियाबैटिकली। एडियाबैटिक क्या होता है? नीचे हवा जो एटमॉस्फेयर है वो ज़्यादा डेंस है, ऊपर जाते हो इतना डेंस नहीं होता, तो जो एयर पार्सल ऊपर जा रहा है इसके आसपास इतनी डेंसिटी नहीं है, हवा की प्रेशर नहीं है, तो ये फैल जाता है, फैल जाता है तो ठंडा हो जाता है, ठीक है।
और कंडेंस होकर के क्या बना रहा है? क्यूम्यूलोनिम्बस क्लाउड्स। कौन से क्लाउड्स बनाता है ये? क्यूम्यूलोनिम्बस। किस तरह के क्लाउड्स बनते हैं in case of Convectional Rainfall? Cumulonimbus. बहुत गुच्छे गुच्छे वाले और बिल्कुल बारिश करने वाले बा-, बादल बनते हैं क्यूम्यूलोनिम्बस, है ना। और ये पढ़ चुके हैं हम लास्ट क्लास में। थंडर, लाइटनिंग, हैवी Rainfall होती है, पर ऐसा नहीं है कि घंटों तक पूरे दिन पूरी रात चल रही है ना, थोड़ी देर होगी रुक जाएगी। इक्वेटोरियल रीजन में यूजली आफ्टरनून्स में हो जाती है, लेट आफ्टरनून्स में, है ना। गर्मियों के दिनों में हम भी देख लेते हैं कई बार। और इक्वेटोरियल रीजन में या इंटीरियर पार्ट ऑफ कॉन्टिनेंट में, क्योंकि इंटीरियर पार्ट ऑफ कॉन्टिनेंट गर्म हो जाते हैं और नदर्न हेमिस्फेयर में ज़्यादा देखने को मिलती है, क्यूमुलस तरह के क्लाउड्स बनाती है। ठीक है जी, ओके। ओरोग्राफिक समझा दिया, बिल्कुल बच्चों वाली Rainfall है। ये वाटर बॉडी हुई और उसके आसपास अगर पहाड़ हुए तो यहाँ पे ये बारिश करेगी। कैसे करेगी आप प्रोसेस समझ सकते हो। इस साइड को बोलते हैं विंडवर्ड साइड, क्योंकि विंड यहीं से आ रही है, ये मॉइस्ट विंड, और क्योंकि पहाड़ था तो अब मजबूरन उसको पहाड़ के ऊपर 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 जाना पड़ेगा, उधर जाना है ना, कैसे जाएगी, बीच में पहाड़ है तो उठेगी, उठेगी तो ठंडी होगी, ठंडी होगी तो बारिश करेगी, अब इसी तरफ बारिश करेगी। अब वापस वहां जाएगी, जाना तो यहीं था, अब यहाँ जाएगी तो बारिश तो कर चुकी है, मॉइस्चर रहा नहीं, नीचे उतरती है, नीचे उतरती है तो एडियाबैटिकली और वार्म हो जाती है और गर्म हो जाती है, तो लो काम ही खत्म, ड्राई है बिल्कुल। तो इस तरफ नो बारिश, rain shadow region, rain shadow, यहाँ सूखा है, यहाँ बहुत हरियाली है, ये सिनेरियो हो जाता है। ये Orographic Rainfall इंडिया में आपको वेस्टर्न घाट्स में देखने को मिल जाएगी। पुणे और महाबलेश्वर का डिफरेंस देख लीजिए, है ना। महाबलेश्वर में बहुत अच्छी बारिश होती है बिकॉज ऑन विंडवर्ड साइड पड़ता है। और ये जो लीवर्ड साइड, दूसरी साइड क्या कहलाती है, लीवर्ड, ये रेन, अ, बेयरिंग है, ये रेन शैडो है। ठीक है, समझ में आ गया, पढ़ लो, कुछ भी नहीं है, यही सारी कहानी लिखी हुई है। फिर आते हैं Cyclonic Rainfall पे। तो Cyclonic Rainfall में साइक्लोनिक है, लो प्रेशर हाई प्रेशर का खेल होगा, लो प्रेशर बीच में हाई प्रेशर विंड्स आ रही हैं, और जब हाई विंड्स आती हैं तो लो प्रेशर वाली हवा को ऊपर उठाएंगी, लो ऊपर गई, करेगी बारिश। ठीक है, और अच्छा अगर आप मैकेनिज्म की बात करो साइक्लोनिक precipitation के, तो अगेन दो तरह के आप विंड्स, अ, Rainfall बोल सकते हो, frontal precipitation, non frontal precipitation. Fronts बनते हैं जब warm air mass and cold air mass एक दूसरे की तरफ आते हैं, और क्योंकि वार्म एयर लाइटर है वो ऊपर उठेगी, कोल्ड एयर नीचे जाएगी, और बहुत क्लियर डिमार्केशन होता है दोनों के बीच में। ठीक है, वो होते हैं फ्रंट्स, वो ऐसा एरिया जो इन दोनों को डिमार्केट करेगा वो फ्रंट्स कहलाते हैं। सो फ्रंटल precipitation जिसमें लाइन ऑफ डिमार्केशन बहुत शार्प होती है, क्योंकि वार्म एयर राइज कर गई, वो ऊपर जाएगी, ठंडी होगी, बारिश करेगी। ओके, फिर होते हैं नॉन फ्रंटल precipitation, दो तरफ से हवा मूव नहीं कर रही है, वार्म एयर मास रुका हुआ ही था अपनी जगह पे, लो प्रेशर में रुका हुआ है, वो थका हुआ है वैसे ही, है ना। वहां से आया ठंडा, क्योंकि हाई प्रेशर से मूव करेगा ना, अ, कोल्ड एयर मास मूव कर रहा है, और कोल्ड एयर मास आके जैसे ही उसमें मिक्स करेगा, मिक्स करेगा तो condensation होगा, बिकॉज एकदम से टेम्परेचर गिरा है वार्म एयर मास का, और बारिश हो जाएगी। ये रे डायग्राम्स।
ठीक है, ये स्टेशनरी फ्रंट था, कोल्ड एयर आई है, यहाँ पे बादल बने, बारिश हो गई, यहाँ से वार्म और कोल्ड आए, ये वार्म एयर उठ गई और यहाँ पे बारिश हो गई। So this is all about the types of rainfalls. I don't think so there was anything complicated in this. And with this we are done with the condensation and precipitation concept and types. ठीक है, सो आई रियली होप सबको समझ में आ गया होगा। अगला जो geography का लेक्चर होगा उसमें हम साइक्लोन्स एंड एंटी साइक्लोन्स पढ़ेंगे। इस बीच वो बच्चे निराश ना हो जिनको करंट जीके चाहिए, स्टैटिक जीके चाहिए, of course that also will keep on continuing. Until we meet next, take very good care of yourself and do write down in the comment section how did you find the class, what else would you like to study. पहले climatology खत्म करेंगे, फिर बाकी सब्जेक्ट्स टॉपिक्स लेंगे। ठीक है, टाटा।